नमस्कार आईए आपको कुछ दिखाते हैं यह चावल जो खाते हैं आप अपने घर में इसी में से निकलता है यह धान है और यह धान की रुपाई हो चुकी है कली वही थी यहां पर कल भी बारिश थी और आज भी बारिश है थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है धान के लिए हमेज़ा पानी के अवश्यक्ता बहुत होती है बारिश कम होगी तो धान नहीं हो पाएगी लेकिन पिछले तीन दिन से बारिश ठीक हुई है और शायद यह खेद भर चुका है पानी से लेकिन पानी की और भी ज़रूरत है सिर्फ इतने पानी से काम नहीं चलेगा अभी, कुछ दिन के बाद फिर जरूत पड़ेगी, नजदीक से आप देखिए धान को, और नजदीक से देखिए, यहाँ जादा तर खेतों में धान ही है, दूर दूर तक देखेगा, थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, बड़ा ह ही खुबशूरत में जा रहा है, महसूस कर सकते हैं आप, क्योंकि आप अभी यहाँ है तो नहीं, लेकिन इस जगे को और इस सीन को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं, हलकी हलकी हवा चल रही है, थोड़ी थोड़ी बून पड़ रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, यह एक पेड़ भी है, नीम का, इसके नीचे हम खड़े हैं, तो हम उतना भीग नहीं रहे हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी बून तो पड़ी रही है, यह ट्यूबल लगाए किसी का उधर, हाँ, ट्यूबल है, देखिए हाँ, झाल毫 किसे हैं, थाँ, लेकिनगे हैं, अज dulब रही है, जूबल रहाँ, इसके जाँ, अएवल झाल हो बराओवव सरीपह सरी बूड़ी बूआबल बू़ सो लग एकिनगे हैं, जह आताए हैं, वसके हैं रही हैं,